तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से अपने डेस्कटॉप पे notepad plus plus download कर सकते हैं। notepad plus plus आपको नोटपैड से ज़्यादा फीचर प्रोवाइड करता है। तो डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हमें क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। जैसे कि अभी मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर रहा हूँ, ये देख सकते हैं ये मेरा इंटरफेस है। तो यहाँ पे सिंपली आपको notepad plus plus download यहाँ पे सर्च करना है, जैसे कि अभी मैं कर रहा हूँ वैसे ही आपको ही करना है। तो आप यहाँ पे सर्च कर लेना है। जैसे दोस्तों देख सकते हैं मैं नोटपैड यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ, notepad plus plus, यहाँ पे एक मिनट ये देख सकते हैं आप यहाँ पे आ सकते हैं। तो notepad plus पे क्लिक कर दें। तो सिंपली आपको डाउनलोड notepad plus plus पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको मिलता है। तो सिंपली आप देख सकते हैं काफ़ी सारे वर्जन है अपने नोटपैड। तो सिंपली मैं ऊपर जाता हूँ for downloading latest update. So click on that. So this is our content here. So आप देख देख सकते हैं दोस्तों ये सभी यहाँ पे ऑप्शन मिल रहे हैं हमें, thirty two bit, sixty four bit. मेरा sixty four bit operating system है, तो सिंपली मैं यहाँ पे सिक्सटी फोर बिट पे क्लिक कर देता है। तो क्लिक कर देने के बाद जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड स्टार्ट हो रही है। आपका थर्टी टू बिट वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है तो आप थर्टी टू बिट सिलेक्ट कर सकते हैं। मेरा सिक्सटी फोर बिट है इसलिए मैंने सिक्सटी फोर बिट सिलेक्ट किया। तो जैसे देख सकते हैं अपना सेटअप डाउनलोड हो चुका है। तो सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो सिंपली मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। आप देख देख सकते हैं ओपन हो रहा है अपना सेटअप फाइल। तो सिंपली आप यहाँ पे ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद नेक्स्ट पे दबा देना है। नेक्स्ट पे यहाँ पे टिक करना है और एग्री पे दबा देना है। ये सभी पढ़ लेना आप। और यहाँ पे सभी नेक्स्ट आप फाइल लोकेशन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो सिंपली दोस्तों मैंने लोकेशन सिलेक्ट कर ली है, तो ओके दबा दिया है। तो ओके दबाने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो सिंपली आपको यहाँ पे टिक मार्क करना है ऊपर, तो ऊपर हम टिक मार्क कर लेते हैं। और यहाँ पे जो नीचे ऑप्शन आ रहा है इंस्टॉल, वहाँ पे क्लिक कर देना है, क्योंकि ये अभी अपने डेस्कटॉप पे इंस्टॉल होगा। तो सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। तो ये देख सकते हैं पूरे सेटअप फाइल यहाँ पे लोड हो रही है। तो यहाँ पे कर देना है लॉन्च। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का हमें मिलता है अपना notepad plus plus. और काफ़ी सारे फीचर मिलते हैं जो हम डिफ़ॉल्ट नोटपैड यूज़ करते हैं उससे बहुत अच्छा है। यहाँ पे आप फॉन्ट कलर भी चेंज कर सकते हैं, बट आप डिफ़ॉल्ट नोटपैड जो है उसमें फॉन्ट कलर चेंज नहीं कर सकते। यहाँ पे बहुत स्टाइल, बहुत से स्टाइल मिलते हैं हमें, यहाँ पे स्टाइल ऐड कर सकते हैं। ऑन the other hand आप नोटपैड जो हमारा डिफ़ॉल्ट है उसमें नहीं कर सकते। तो this is the big deal for you guys for downloading this software. So guys आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।